हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे बच्चों। और आप लोगों के लिए मैं यहाँ पे अनसीज पैसेज सॉल्व कराने वाला हूं। देखिए बच्चों, जो आपका खंड ए सेक्शन ए होता है उसमें दो पैसेज होते हैं। एक पैसेज में आपका 10 अंक सीधा और दूसरा जो पैसेज होता है उसमें 4 अंक अनसीज पैसेज होता है। इसमें बच्चों आपको करना क्या होता है कि आपको नोट्स मेकिंग करनी होती है और सुटेबल टाइटल। टाइटल सबसे पहले आप समझोगे। अब देखो, जैसे मैंने कहा था कि जब आप पहला पैसेज पढ़ते हो तो पहले आप आंसर पढ़ते हो, question answer, है ना, इसके बाद आपको पैसेज पढ़ना होता है। कुल मिलाकर के मेरे कहने का मतलब ये, जब आप प्रश्न पढ़ लेते हो बच्चों तो आप पैसेज पढ़ते हो तो उसका आंसर मिलने लगता है। आप जब भी आप पहला पैसेज सॉल्व करें, जैसे यहाँ पे ये आप देख सकते हैं पहला पैसेज है बच्चों, पहला पैसेज जब आप सॉल्व करते हैं, ठीक है, तो पहला पैसेज सॉल्व करते समय ध्यान ये रखना है कि पहले आपको क्वेश्चन पढ़ लेना है। इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाए हैं, एक पैसेज वहां पे समझाया था। आज का ये जो हमारा अगला, अ, टॉपिक है बच्चों, ये हमारा नोट्स मेकिंग और सुटेबल टाइटल को लेकर के है। थोड़ा सा वीडियो को लास्ट तक देखिएगा तभी समझ में आएगा। यहां पर सबसे पहले आपको क्या करना है, इस पर हमको पैसेज पढ़ना होगा। जैसे it was the rare occasion for 10 students of the of this school to participate in the National Exhibition of Environment Protection held at IIT Powai, Mumbai. About 200 student, मतलब 200 बच्चे from various part of India took part in it. Many voluntary organization and district guide, uh, Maharashtra inaugurated the exhibition. The leading themes of the exhibition were the protection of our forest wealth, keeping our rivers and lakes pollution free, the hazard of air and sound pollution. The biggest draw the exhibition was a section on the Himalayas. The exhibition, uh, evoked a spontaneous response among the local people, uh, especially the student. अब इसको थोड़ा सा जब आपने पढ़ा तो ये समझा गया, मान लो मुझसे कुछ नहीं बन रहा है, ये समझा गया कि अराउंड 200 स्टूडेंट को बुलाया जा रहा है। अब बुलाया जा रहा है तो कुछ ना कुछ यहाँ पर ज्ञान दिया जा रहा है कि भाई पॉल्यूशन प्रॉब्लम क्या है, है ना, कुछ ना कुछ फंक्शन मनाया जा रहा है। तो ये एक्चुअल में ये किसके द्वारा मनाया जा रहा है, दिमाग लगाओ। तो it was rare occasion of tenth student, ten student for of this school the participant, मतलब 10 विद्यालय भाग ले रहे हैं, कहाँ, national exhibition on environment protection. देखो जरा कितना बढ़िया सिंपल तरीके से आपको समझ में आ रहा है। ये यही आपका टाइटल हो जाएगा जो आपको मेन वर्ड लगे पूरे पैसेज में। जैसे मान लीजिए किसी, अ, लेक के बारे में दिया, झील के बारे में दिया है, या मान लो आपके किसी, अ, अनुशासन के बारे में दिया, ऑनेस्टी के बारे में दिया है। अब यहां पर यह बताया गया कि भाई साहब हमारे पास एक संस्थान है, संस्थान है national exhibition on environment protection IIT Powai.
मुंबई, मुंबई मतलब मुंबई की एक संस्थान है कि इसमें national exhibition on environment protection, इसके बारे में यहाँ पर वर्णन किया गया। एनवायरमेंट प्रोटेक्शन, पर्यावरण जो है संरक्षण के बारे में बोला गया, तो इसमें सब कुछ बताया गया है ना भैया, पॉल्यूशन ठीक है कम करना है, फॉरेस्ट हेल्थ इनके बारे में प्रोटेक्शन देना है, है ना, कई सारे चीजें दी गई है। तो इससे टाइटल पता चल गया national exhibition on environment protection. अब देखिए ये आपका एक अंतर मतलब राष्ट्रीय संस्था है या किसी अंतरराष्ट्रीय संस्था का नाम भी आ जाता तब पर भी हमको बच्चों वहां पर याद आ जाता कि हाँ यार इसके संस्था के बारे में दिया गया है। जैसे मान लीजिए आपके पास एक पैसेज है, देखो जरा यहां पर क्या दिया है, थोड़ा आप समझोगे समझ में आ जाएगा। यहां पर दिया है Lathar yoga makes a clear distinction between happiness and joy. Happiness is a condition response of the mind which totally dependent on fulfilment in certain distance mind the very nature in released how one life is been passed to our future. मतलब दो तीन लाइन में ही आपको समझ में आ गया कि भाई ये बोला गया कि माइंड को भी अच्छा करता है, डेवलपमेंट भी करता है, डिपेंड माइंड किस पर कर रहा है, योगा पर कर रहा है। किस पर कर रहा है, योगा पर। तो ये आपका टॉ-, यहाँ पर ये हो जाएगा आपका, ये देखो जरा ये टाइटल हो जाएगा। समझ में आया? मतलब टाइटल क्या चीज है, किसके बारे में मुख्य रूप से यहाँ पे बताया गया है, वो उसका टाइटल हो जाता है, ज्यादा कहीं अलग से नहीं आता है, समझ रहे हैं ना। ये चीज होता है बच्चों, किस चीज के बारे में बताया है। जैसे पैसेज नंबर 13 देखो, the modern world women have come a performance varied roles. मतलब वोमेन के बारे में मैक्सिमम बताया होगा। वोमेन क्यों? क्योंकि वोमेन के बारे में पूरा हर जगह देखो, they are longer confident in for, uh, four walls in their homes, a number of they go out to work place, survey, teacher, doctor, nurse, clerk, worker, studies, मतलब सबके क्षेत्र में ये कार्य कर रहे हैं वोमेन के बारे में। तो वोमेन का ही आपका ये रूल्स है। तो कुल मिलाकर के द वोमेन, um, आप मॉडर्न वर्ल्ड, मतलब ऐसा मॉडर्न वर्ल्ड वोमेन ऐसा कह सकते हो आप, women in the modern, uh, world लिख सकते हो, the women, uh, women in the modern world ऐसा करके, तो इसका ये हो जाएगा आपका, ठीक है, टाइटल हो जाएगा। मैं आपको टाइटल बता रहा हूं बच्चों, क्योंकि आपको समझना जरूरी है ना, टाइटल दिक्कत हो जाएगी, टाइटल यदि गलत हो गया तो फिर सब डिस्टर्ब हो जाता है। जैसे आप देख सकते हो यहां पर देखो पॉल्यूशन के बारे में दिया है, pollution in fuelling, uh, of the environment, तो आप लोग इसी को बता सकते हो पॉल्यूशन के बारे, बारे में, ठीक है। पॉल्यूशन के बारे में यहाँ पे पॉल्यूशन आपका टाइटल हो गया है ना, प्रदूषण, ठीक है, तो ये आपका टाइटल हो जाता है। अब जरूरी नहीं रहता भाई साहब कि बिल्कुल जो गाइड में टाइटल है वही लिखो, आप अपने हिसाब से टाइटल दे सकते हैं। अब बात आ जाती है नोट मेकिंग की, यार नोट मेकिंग कैसे करें। नोट मेकिंग बिल्कुल बहुत सिंपल है, बहुत ही सिंपल बच्चों। जैसे यहां पर नोट्स मेकिंग है ना, तो पहला खंड आपका है क्या, जैसे आप काला पेन और नीला पेन का ही प्रयोग करेंगे, थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा तभी यह समझ में आएगा। नोट मेकिंग में आपको क्या करना है, यहाँ पर डाला है नोट्स। अब नोट्स का मतलब ये हुआ कि इसको हमको अध्ययन करने के लिए किन किन पॉइंटों की जरूरत पड़ेगी। जैसे मैं आपको कह दूं कि सबसे बड़ी पहला एक संस्थान है, ये पहला पॉइंट हो गया, ठीक है। कौन सा संस्थान है बच्चों, आ, यहाँ पे देखो जरा, एग्जीबिशन संस्थान है, कौन सा, आईआईटी, कौन सा, आईआईटी, कहाँ भैया, पुवई, ठीक है, और कहाँ का है, मुंबई, ठीक, ये संस्थान है। इसके आपको दो तीन पॉइंट लिखना, जैसे ए बी सी, हमने आईआईटी संस्थान पुवई मुंबई, ये किसका संस्थान है, एग्जीबिशन का। इसमें क्या क्या चीज है बच्चों, अबाउट 200 स्टूडेंट, तो 200 स्टूडेंट है, सही है। देखो जरा 200 स्टूडेंट, तो 200 H U N D R E D, 200 student, एक पॉइंट हो गया। मैं इसी का लिखूंगा from various part of Indian. आगे देखो मेनी वॉलेंट्री ऑर्गेनाइजेशन, यहां पर क्या है, ऑर्गेनाइजेशन भी आ, किया जाता है, तो यहां पर लिख दो वॉलेंट्री, है ना, ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन ये हो गया। And distinguished environmentals also particles honourable chief of, भाई यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है ना इन्वायरमेंटल है, है ना, तो यहां पर आप इन्वायरमेंटल कर दो, इन्वायरमेंटल लिस्ट्स, ठीक है, ये आपका पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट, नोट्स मेकिंग में आपको दो तीन पॉइंट करना है कि हमको इस हिसाब से पढ़ना है अपने हिसाब से। यहां पर the honourable chief minister of Maharashtra के आ रहे हैं, तो भैया उनका भी महत्वपूर्ण भूमिका है कि इनके पॉइंट के बारे में हम यहाँ पे जाने हैं। ऑनरेबल चीफ, ठीक है, मिनिस्टर, हम भैया वही चीज लिख रहे हैं, मिनिस्टर, है ना, ऐसे लिख दो, मिनिस्टर हो गया बस, ठीक है, ये चीज हो गया। और आगे भी लिखना है तो इसके बारे में तो इसको भी लिख सकते हो, honourable chief minister of Maharashtra, of Maharashtra, Maharashtra, ठीक है, ये पॉइंट हो गया। मैं आपको सिर्फ समझा रहा हूं, ठीक, ये हो गया। इनके बारे में और कुछ है, लीडिंग थीम्स नहीं है, इनके बारे में कुछ नहीं है। आगे देखो लीडिंग थीम्स दिख रहा है ना, थीम्स, इसका थीम्स क्या है, इसका सोच क्या है भैया, ये जो हमारा आईआईटी पवई मुंबई में इसका सोच क्या है, जरा देखो जरा सोच जो भी पॉइंट है तो थीम लिख सकते हो आप लोग कि थीम के बारे में लिख देते हैं, दो तीन पॉइंट लिख देंगे काफी है यार। थीम तीन अंक का है तो तीन पॉइंट जरूर लिखें आप। थीम है, थीम कहां पे है देखो, मीनिंग गलत नहीं होना चाहिए, T H E M E S. Themes क्या है, इसका भी ए बी सी, जो भी थीम हो इसमें क्या क्या थीम है, थीम में क्या क्या लिखोगे आप लोग जरा ध्यान देना।
Of the exhibition were protection our forest, तो पहला नंबर लिख दो protection our forest wealth, ठीक है, पहला नंबर यहां से लिखोगे आप, ठीक है, keeping our river and lake pollution free, ठीक है, तो यहां पर लिख सकते हैं कि pollution free river, pollution free river, ठीक है। और भी है भैया hazard the air and sound pollution, तो फिर आप लिख सकते हो क-, यहां पर hazard of air and soul, uh, sound pollution, ये भी तो लिख सकते हो ना, तो दो तीन पॉइंट लिख सकते हो आप। पहला पॉइंट आप लिख दोगे यहाँ पे protection of our forest wealth, ये हो गया। दूसरा भैया, अ, river and, uh, lakes pollution free, फिर यहां पर आप लिख दो एयर एंड साउंड पॉल्यूशन, ये चीज आप लिख सकते हो। तो तीन पॉइंट आपका हो जाएगा इस प्रकार से। किसी भी आप पैसेज की बात करो, मैं इसकी पैसेज की बात नहीं कर रहा हूं, किसी भी पैसेज की बात करो, आप summary और टाइटल ऐसा लिखेंगे पूरे अंक मिलेंगे बच्चों, समझ रहे हैं ना। तो उम्मीद करता हूं आप लोग समझ गए होंगे। पहले आप समझेंगे जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन है वाकई में थोड़ा इसमें लग क्या रहा है यार, वो टाइटल हो जाएगा। और ये नोट मेकिंग तीन नंबर तो बिल्कुल किसी का बता रहा हूं कि बाप भी नहीं रोक सकता है तीन नंबर कटने से। इसी का मीनिंग लिखना है आपको, कहीं और से ढूंढना नहीं है। आपको यदि परेशानी हो तो बताना बच्चों। ओके, आज के लिए इतना ही। हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।